हेलो फ्रेंड्स, आज की ताज़ा खबर में आप सबों की स्वागत है। झारखंड की तमाम छोटी बड़ी खबरें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। दुमका बेरमो Upchunav की उल्टी गिनती शुरू, प्रत्याशियों के नाम पर मंथन जारी। झारखंड में दो सीटों के लिए होने वाले Upchunav को लेकर हलचल तेज हो गई है। दुमका सीट के लिए अपने प्रत्याशी के नाम का ऐलान कर जेएमएम ने इस रेस में बढ़त बना ली है। वहीं बेरमो सीट के लिए कांग्रेस ने अभी तक अपना उम्मीदवार तय नहीं किया है। उधर बीजेपी भी दोनों ही सीटों के लिए प्रत्याशी के चयन पर अभी भी माथापच्ची कर रही है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर यह है कि मजदूर के बेटे ने किया झारखंड टॉपर, आईआईटी करना चाहता था अनिल। बोकारो के सेक्टर टू के रहने वाले गुड्डी के लाल अनिल कुमार ने आकांक्षा चालीस में पूरे राज्य में पहला स्थान प्राप्त किया है। वह आईआईटी करना चाहता है। उसके पिता मजदूरी का काम करते हैं, किसी तरह अपने परिवार का गुजारा करते हैं। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, दुर्गा पूजा 2020 से पहले पूर्व रेलवे ने भी दी नई ट्रेनों की सौगात, झारखंड, बिहार व बंगाल के लोगों का होगा फायदा। आखिरकार पूर्व रेलवे की ओर से दुर्गा पूजा 2020 से पहले यात्रियों को ट्रेन का तोहफा मिल गई है। 12 अक्टूबर से तीन स्पेशल ट्रेन शुरू होने जा रही है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, कोरोना संकट से उबर रहे कोयला, बिजली और रेल सेक्टर। कोयला, बिजली और रेल सेक्टर अब कोरोना से उबर रहे हैं। सोमवार को तीनों सेक्टरों की हुई उच्च स्तरीय बैठक में इस बात के संकेत मिले। रेल मंत्री पीयूष गोयल की मौजूदगी में वर्चुअल बैठक हुई। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, झारखंड में मिले आठ सौ सैंतालीस संक्रमित मरीज, सर्वाधिक रांची से राज्य में दस मरीजों की हुई मौत। मंगलवार को बारह सौ छियालीस मरीज ठीक भी हुए, इनमें रांची से चार सौ चालीस व्यक्ति शामिल। मृतकों में रांची से पाँच, पूर्वी सिंहभूम से तीन, गिरिडीह व कोडरमा से एक एक मरीज शामिल थे। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, कोरोना के साये में शर्तों के साथ खुल रहे धार्मिक स्थल, भद्रकाली मंदिर में भी श्रद्धालुओं को इन नियमों का करना होगा पालन। इटखोरी कोरोना महामारी को लेकर लागू देशव्यापी लॉकडाउन के कारण मंदिरों को श्रद्धालुओं के लिए बंद कर दिया गया था। अनलॉक पाँच पॉइंट जीरो के तहत आठ अक्टूबर से धार्मिक स्थलों को खोलने की अनुमति मिली है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, झारखंड में दो गुट आमने सामने, पथराव और तोड़फोड़, बंधक बनाए गए ग्यारह लोग मुक्त, स्थिति नियंत्रित। कोडरमा जिले के डोमचांच के जानपुर में प्रतिबंधित मांस का टुकड़ा पाए जाने के बाद स्थिति तनावपूर्ण हो गई थी। दो गुट आमने सामने हो गए थे। देखते ही देखते जमकर तोड़फोड़ और पथराव किया गया। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, झारखंड हाईकोर्ट ने करीब सवर्णों को दस प्रतिशत आरक्षण देने के फैसले को बताया सही।
झारखंड हाईकोर्ट के जस्टिस संजय कुमार द्विवेदी की अदालत में असिस्टेंट इंजीनियर नियुक्ति में आर्थिक रूप से गरीब अभ्यर्थियों को 10 प्रतिशत आरक्षण देने को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई की। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, झारखंड में कोरोना इलाज की दर घटी, अठारह हजार की जगह अब बारह हजार ही ले सकेंगे निजी अस्पताल। प्राइवेट अस्पताल में कोरोना का इलाज करा रहे मरीजों को राहत मिली है। राज्य सरकार ने प्राइवेट अस्पतालों द्वारा कोरोना के इलाज के लिए पहले से निर्धारित दर में और कमी की है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, रानी हॉस्पिटल में बच्ची का मौत, प्रबंधन ने थमाया बीस लाख रुपये का बिल, परिजनों ने लापरवाही का आरोप लगाकर किया हंगामा। परिजनों ने बताया, चार महीने से चल रहा था बच्ची का इलाज, एक बच्ची की जन्म के पाँच दिनों के बाद ही मौत हो गई। चार महीने पहले प्रसूता ने जुड़वा बच्चियों को दिया था जन्म, परिजनों ने तख्ती लेकर अस्पताल के बाहर किया हंगामा। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, मोबाइल पर बात करने से पिता ने किया मना, 18 साल की लड़की ने फांसी लगाकर दे दी जान। सुदामडीह थाना क्षेत्र के भोरा इलाके में 18 साल की लड़की ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। बताया जा रहा है कि लड़की को उसके पिता ने मोबाइल पर बात करने से मना किया था, जिसके बाद उसने कमरे में पहुंचकर दरवाजा अंदर से बंद कर लिया। आधे घंटे बाद घर वालों को अनहोनी होने की आशंका हुई। इसके बाद ऊपर से छप्पर हटाकर देखा गया तो लड़की दुपट्टे के सहारे फंदे से झुलस रही थी। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, बालूमाथ में इकतीस लड़कियों को किया गया रेस्क्यू, नौकरी दिलाने के नाम पर ले जाया जा रहा था तमिलनाडु। बालूमाथ थाना क्षेत्र के डाढ़ा गांव के नावा बांध से स्थानीय पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर एक तमिलनाडु नंबर की बस में सवार इकतीस लड़कियों का रेस्क्यू किया। जानकारी के अनुसार सभी लड़कियों को धागा फैक्ट्री में नौकरी की लालच देकर झारखंड से चेन्नई के तमिलनाडु ले जाया जा रहा था। रेस्क्यू की गई लड़कियों में नौ नाबालिग है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, अचानक आई बाढ़ से भुराही नदी में फंसा ट्रैक्टर, ग्रामीणों की मदद से सवार चार लोगों को निकाला। चतरा में पत्थलगड्डा और सिमरिया प्रखंड सीमा पर बहने वाली नदी का मामला। पत्थलगड्डा से तापसा की ओर जा रही ट्रैक्टर ड्राइवर समेत तीन महिलाएं थी सवार।
इसी के साथ अगली बड़ी खबर, सरकारी स्कूलों में छमाही परीक्षा की तैयारी, बिना मोबाइल और टैब वाले छात्रों के घर पहुंचाए जाएंगे प्रश्न पत्र और उत्तर पुस्तिकाएं, स्कूल के ड्रम बॉक्स में डालना होगा। कोरोना काल के छह माह में सरकारी स्कूलों में सिलेबस के अनुसार पढ़ाई पूरी नहीं हो सकी है, लेकिन छमाही परीक्षा लेने की तैयारी शुरू कर दी गई है। ऑनलाइन कक्षाओं में विद्यार्थियों की परेशानियां और संसाधनों के अभाव में क्लास न कर पाने छात्र छात्राओं की परीक्षा लेना शिक्षा विभाग के लिए सबसे बड़ी चुनौती है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, दो दिनों से पेड़ से बंधा है भालू, वन विभाग को सूचना देने के बाद भी नहीं किया गया रेस्क्यू। ग्रामीणों ने बताया कि विभाग की लापरवाही के कारण भालू किसी बड़ी घटना को अंजाम दे सकता है। भालू का रेस्क्यू न होने से ग्रामीणों में रोष, भालू के जान पर भी आफत। भालू का खेल दिखाने के लिए आने वाले मदारी द्वारा बांधे जाने की आशंका। फतेहपुर प्रखंड की दुग्धी गांव में पिछले दो दिनों से एक भालू पेड़ से बांधा हुआ है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, देवघर की अनुष्का बनी मिक्स क्वीन, फाइनल राउंड में 40 प्रतिभागियों को पछाड़ा। झारखंड के देवघर की रहने वाली अनुष्का आनंद ने राज्य का नाम एक बार फिर रोशन किया है। उन्होंने अपनी प्रतिभा को पुनः साबित करते हुए दिल्ली में आयोजित Mister Miss and Mrs King 2020 season दो के मिक्स क्वीन का खिताब अपने नाम किया है। अनुष्का लगातार मॉडलिंग के क्षेत्र में जलवा बिखेर रही है। 2018 में Bollywood Miss India Jharkhand winner का खिताब उन्होंने अपने नाम किया था।